Hello this is Shankar and you watching campus news दोस्तों, दिल्ली विश्वविद्यालय के स्कूल ऑफ लर्निंग के सेकेंड सेमेस्टर का जो है टेंटेटिव डेट शीट जो है रिलीज कर दिया गया है। तो आज हम इसी के ऊपर में चर्चा करेंगे कि कब से आपका जो है एग्जाम स्टार्ट है और साथ में आपका एग्जाम जो है ऑनलाइन मोड में कंडक्ट करवाया जाएगा या फिर जो है ऑफलाइन मोड में। तो आज हम इसी के ऊपर में चर्चा करेंगे। बाकी अगर आप चैनल पर नए हो, चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का बटन दबा लीजिएगा ताकि DUSOL से रिलेटेड सारा अपडेट हमारे चैनल पर आपको मिलता रहे। तो दोस्तों, दिल्ली विश्वविद्यालय के स्कूल ऑफ लर्निंग के सेकंड सेमेस्टर का भी जो है अब टेंटेटिव डेट शीट जो है रिलीज कर दिया गया है, जो कि आपको एग्जामिनेशन वेबसाइट जो कि exam dot D U dot A C dot in है, इस पे आके आपको जो है डेट शीट पे क्लिक करना है। यहाँ पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपको जो है tentative date sheet of the यहाँ पे सेमेस्टर सेकंड अगस्त 2022 आपको दिख रहा होगा। तो यहाँ पे आपको आ जाना है। यहाँ पे नीचे आओगे तो आपको जो है चॉइस बेस्ड क्रेडिट सिस्टम यानी कि C B C S semester mode के जो छात्र हैं एस के, तो उनका जो है ये टेंटेटिव डेट शीट है। तो जो भी कोर्सेज है आप अपने कोर्सेज के अकॉर्डिंग यहाँ से डेट शीट जो है डाउनलोड करके देख सकते हो। तो सबसे पहले तो हम बी ए ऑनर्स इंग्लिश का और पॉलिटिकल साइंस का जो है सेकेंड सेमेस्टर का डाउनलोड कर लेते हैं और देखते हैं कि आखिर इनका एग्जाम जो है कब से स्टार्ट है और कब जो है खत्म है। तो दोस्तों ये जो है देख सकते हो टेंटेटिव डेट शीट का मतलब पहले मैं ये बता दूं कि ये जो है फाइनल डेट शीट आपका नहीं होता है, यानी कि इसी डेट के अकॉर्डिंग आपका एग्जाम होता है, लेकिन दोबारा से एक बार जो है फाइनल डेट शीट जो है रिलीज किया जाएगा, उसी के अकॉर्डिंग जो है आपका एग्जाम होगा। तो इसमें जो है पेपर कोड कोई गलत है या फिर जो है एक ही दिन में दो दो आपका एग्जाम शो हो रहा है, तो इसमें जो है आपको कोई दिक्कत होने वाली बात नहीं है। फाइनल डेट शीट में जो है ये सब जो है ठीक कर दिया जाता है। तो यहाँ पे जो देख सकते हो ये जो है बी ए ऑनर्स इंग्लिश का और पोल साइंस का जो है ये डेट शीट है। तो यहाँ पे देख सकते हो ये जो है पाँच अगस्त से आपका जो है स्टार्ट है और ये जो है तीन बजे से लेके छः बजे के बीच में शाम में जो है आपका एग्जाम लिया जाएगा। तो अपने सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग जो है यहाँ पे जो है ये डेट शीट जो है ज़रूर देख ले। फिर जो है आठ को है, उसके बाद जो है फिर दस को है, फिर जो है बारह को है। तो इसी के अकॉर्डिंग जो है आपका एग्जाम लिया जाएगा। और ये जो है दो शिफ्ट में करवाया जा रहा है, एक मॉर्निंग शिफ्ट में जो है नौ से बारह और इवनिंग शिफ्ट में जो है तीन से छः के बीच में आपका ये जो है एग्जाम होगा। तो ज़रूर जो है अपना डेट शीट जो है देख ले। बाकी कोई कंफ्यूजन होगा तो आप हमें डायरेक्ट जो करके भी जो है पूछ सकते हो, जिसका लिंक जो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर जो है आप हमें कमेंट करके भी जो है कभी भी पूछ सकते हो। लेकिन हालांकि ये डेट शीट पे जो है ये कंफर्म नहीं किया गया है कि आपका जो है एग्जाम ऑनलाइन मोड में लिया जाएगा या फिर जो है ऑफलाइन मोड में लिया जाएगा। लेकिन जो अभी जो फोर और सिक्स सेमेस्टर के छात्र हैं उनका भी जो है एग्जाम ऑफलाइन मोड में लिया जा रहा है, तो आपका एग्जाम भी जो है वो ऑफलाइन मोड में ही जो है लिया जाएगा, ऑनलाइन मोड में जो है नहीं लिया जाएगा। तो इसका जो है ध्यान रखना है। तो अभी से आप जो है अच्छे से एग्जाम की तैयारी कर दो ताकि आप जो है ऑफलाइन मोड में अपना एग्जाम जो है अच्छे से दे पाओगे। तो यहाँ पे देख सकते हो ये जो है बीकॉम ऑनर्स का अब जो है डेट शीट है। तो अपने सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग जो है ये देख ले, ये भी जो है पाँच अगस्त से ही आपका एग्जाम स्टार्ट है और ये भी जो है दो शिफ्ट में है, एक जो है मॉर्निंग शिफ्ट है और दूसरा इवनिंग शिफ्ट में है। तो इसी के अकॉर्डिंग जो है आपका एग्जाम होगा। बाकी कोई कंफ्यूजन होगा तो आप हमें कमेंट करके जो है जरूर बताएं। अब जो है हम बीकॉम प्रोग्राम का जो है डेट शीट डाउनलोड कर लेते हैं और इस पर देखते हैं कि इसका जो है कब से एग्जाम स्टार्ट है।
तो ये भी जो है छः अगस्त से आपका एग्जाम स्टार्ट है। तो आप जो है यहाँ पे देख सकते हो ए ई सी सी का जो है पहला पेपर होता है, उसके बाद जो है फिर जो है दूसरे सब्जेक्ट का जो है पेपर होगा। तो ये जो है ज़रूर देख ले और आपका एग्ज़ाम जो है लगभग अगस्त लास्ट तक जो है चलने वाला है। तो इसी के अकॉर्डिंग जो है आपका एग्जाम होगा। अब जो है बीए प्रोग्राम का जो है सेकंड सेमेस्टर का भी जो है डाउनलोड कर लेते हैं और देखते हैं कि इसका कब स्टार्ट है और कब ख़त्म है। तो दोस्तों ये जो है देख सकते हो, ये जो है बीए प्रोग्राम का जो है सेकंड सेमेस्टर का जो है टेंटेटिव डेट शीट है, जो कि आपका सात जून से जो है ये जो है फीमेल यानी कि गर्ल्स के लिए स्टार्ट है और आपका जो है सात जून के लिए जो है मे, मेल यानी कि जो बॉयज़ हैं उनके लिए जो है स्टार्ट है। गर्ल्स के लिए जो है मॉर्निंग में है नौ से बारह और बॉयज़ के लिए जो है ये इवनिंग में है तीन से लेके छः के बीच में। तो इसी के अकॉर्डिंग जो है आपका एग्जाम होगा। तो आप अपना सब्जेक्ट देख लें, फिर जो है आप सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग ही जो है आप अपना जो है एग्ज़ाम दे पाओगे। तो ये जो जो भी सब्जेक्ट है, अगर आपको सब्जेक्ट नहीं पता है तो आप अपने जो है अपने स्टूडेंट डैशबोर्ड में लॉगिन कर ले और वहाँ से जो है फ़ी रिसिप्ट जो है सेकंड सेमेस्टर का डाउनलोड कर ले, वहीं पे आपको जो है पता चल जाएगा कि क्या क्या आपका जो है सेकंड सेमेस्टर में सब्जेक्ट है। बाकी और भी कोई कंफ्यूजन होगा तो आप डायरेक्ट जो है हमें Instagram पे फॉलो करके कभी भी जो है पूछ सकते हो, जहाँ पे हम सारे सवालों का आपको जो है जवाब देते हैं। तो उम्मीद है कि आपको जो अपना डेट शीट जो है पता चल गया। बाकी और भी कोई कंफ्यूजन है तो आप हमें कमेंट करके भी जो है पूछ सकते हो। बाकी आज के इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और चैनल पर नए हैं चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि एसओएल से रिलेटेड सारा अपडेट हमारे चैनल पर आपको मिलता रहे। बाकी शुक्रिया, धन्यवाद।